जय हिंद दोस्तों, आशा करता हूँ कि आप सब लोग बेहतर होंगे। मेरा नाम है पंकज शर्मा और स्वागत करता हूँ आप सभी का अपने इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज के इस करंट अफेयर के लेक्चर में हम बात करेंगे पर्यटन के संदर्भ में। एक योजना है जिसका नाम है स्वदेश दर्शन योजना। हाल ही में ये चर्चा में रही है। सबसे पहले तो देखते हैं कि स्वदेश दर्शन योजना चर्चा में क्यों रही, फिर बात करेंगे पर्यटन के संदर्भ में विशेष तौर पर कि पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए भारत सरकार के द्वारा हाल ही में कौन-कौन सी पहल, कौन-कौन सी योजनाएँ शुरू की गई हैं। सबसे पहले बात करेंगे कि यह स्वदेश दर्शन योजना चर्चा में क्यों रही। दोस्तों, हाल ही में स्वदेश दर्शन योजना के तहत भारत के पर्यटन मंत्रालय के द्वारा लगभग तीन सौ पच्चीस दशमलव पाँच तीन करोड़ रुपए आवंटित किए गए। इसके तहत भारत में बौद्ध सर्किट विकसित करने के लिए पाँच परियोजनाओं को मंजूरी दी गई है। मतलब आप आपके देश में बौद्ध सर्किट विकसित करने के लिए तीन सौ पच्चीस दशमलव पाँच तीन करोड़ रुपए खर्च करेंगे। पाँच परियोजनाओं के माध्यम से इसका विकास किया जाएगा। इसके साथ ही देखो अपना देश पहल, हम इस लेक्चर में आगे इसके बारे में बात करेंगे कि ये पहल क्या है, क्यों शुरू की गई थी। देखो अपना देश पहल जो भारत सरकार के द्वारा शुरू की गई थी, इसी के एक हिस्से के तौर पर एक बौद्ध सर्किट ट्रेन का भी प्रारंभ किया गया है। एफ ए एम टूर इसके द्वारा आयोजित किया गया, जिसमें बिहार में बोध गया, राजगीर नालंदा, उत्तर प्रदेश में सारनाथ वाराणसी गंतव्य स्थल को शामिल किया गया, जिसका एक टूर करवाया जाएगा इस ट्रेन के माध्यम से। तो बौद्ध सर्किट ट्रेन, जैसा कि आप चित्र में देख रहे हैं, इस प्रकार से पूरी ट्रेन तैयार की गई है, जो विशेष तौर पर बौद्ध धर्म से जुड़े हुए स्थलों को आपस में जोड़ती है, वहां तक लोगों को घुमाने के लिए ले जाएगी, टूर करवाएगी, पूरा दौरा करवाएगी। ठीक है, तो ये कारण था इस स्वदेश दर्शन योजना के चर्चा में रहने का। अब बात करते हैं कि इसकी पृष्ठभूमि क्या है। दोस्तों, पर्यटन, कोई भी व्यक्ति जो है वो अपने खाली समय में किसी भी एरिया में घूमने के लिए जाता है, कुछ आनंद के पल बिताने के लिए जाता है, और ऐसे में कोई व्यक्ति दूसरे देशों में भी भ्रमण के लिए जा सकता है, मतलब अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी एक देश से दूसरे देश को पर्यटन के लिए जा सकते हैं। इसके अलावा अपने देश में ही विभिन्न जगहों पर पर्यटन के लिए लोग जाते हैं। ऐसे में भारत सरकार के लिए हम बात करें विशेष तौर पर, तो जो हमारा सरकारी खजाना है इसमें इससे बहुत बड़ी आमदनी होती है। सरकारी खजाने में बहुत बड़ी आमदनी के तौर पर आप पर्यटन को देखते हैं। केवल देश में ही नहीं दोस्तों, विदेशी लोगों के आने से हमारे देश में जो सरकारी खजाना है उसमें विदेशी मुद्रा का जो, जो भंडार है उसमें भी वृद्धि होती है। अगर कोई भी व्यक्ति विदेश से हमारे देश में घूमने के लिए आता है, पर्यटन के लिए आता है, तो वो विभिन्न चीजों पर पैसा खर्च करेगा। और सीधी सी बात है कि हमारे देश में रुपया जो करेंसी है वही मान्य है, तो ऐसे में करेंसी एक्सचेंज की जाती है और हमारे देश के मुद्रा भंडार में विदेशी मुद्रा का जो भंडार है वो बढ़ता है। तो पर्यटन एक तरफ तो देश के विदेशी मुद्रा भंडार को बढ़ाता है, साथ ही साथ पर्यटन से हमारे देश के कई सारे लोगों को रोजगार भी मिलता है, है ना। किसी भी मंदिर की बात करें, किसी भी टूरिस्ट प्लेस की बात करें, उसके बाहर कई सारे छोटे से छोटे तबके के जो लोग होते हैं उनको विभिन्न प्रकार का रोजगार जो है वो भी पर्यटन के द्वारा मिलता है। तो पर्यटन का इतना महत्व रहा। भारत की जीडीपी में लगभग 6.8 प्रतिशत के आसपास योगदान जो है वो पर्यटन से होता है, ये भी हम लोगों को ध्यान रखना है। अच्छा, पर्यटन में सभी प्रकार की प्लेसेस शामिल होती हैं, जिसमें आप कोई दर्शनीय स्थल हो या प्राकृतिक स्थल हो, इस प्रकार के किसी भी स्थल पर पर्यटन के लिए जा सकते हैं। और यदि विशेष संदर्भ में अगर हम भारत की बात करें तो भारत दोस्तों विभिन्न धर्मों की भूमि है। भारत जो है वो विभिन्न धर्मों की भूमि है। यहाँ पर आपको अलग-अलग धर्म देखने को मिलते हैं। हिंदू भी है, बौद्ध भी है, जैन भी है, सिख भी है, सूफीवाद, कई तरह के धार्मिक स्थल जो है हमारे यहाँ पर मौजूद हैं। कई धर्मों का देश है हमारा देश। तो यहाँ विभिन्न हिस्सों में अलग-अलग इन धर्मों के तीर्थ स्थल भी बनाए गए हैं। तो ये तीर्थ स्थल जो है ये घरेलू पर्यटन का विकास का बहुत बड़ा माध्यम है। ये जो तीर्थ स्थल हैं इसमें कई सारे घरेलू पर्यटक, अंतर्राष्ट्रीय पर्यटक पहुंचते हैं। ऐसे में इनका विकास काफी हद तक यदि हम बात करें तो तीर्थ यात्रा पर्यटन पर निर्भर करता है, जो कि धार्मिक भावना के द्वारा आंशिक रूप से या पूरी तरह प्रेरित होते हैं। तो ऐसे में दोस्तों यहाँ कहीं ना कहीं आप देख रहे हो कि पर्यटन का हमारे देश की इकोनॉमी में या हमारे देश में कितना महत्व है, भले ही वो रोजगार की बात कर लें, विदेशी मुद्रा की बात कर लें या विभिन्न क्षेत्रों के विकास की बात कर लें। अब इसी विकास के लिए भारत सरकार के द्वारा हाल ही में दो महत्वपूर्ण पहल की गई हैं, दो महत्वपूर्ण योजनाएं शुरू की गई हैं। ये योजनाएं भारत के पर्यटन मंत्रालय के द्वारा सन 2014-2015 में शुरू की गई और इन दो नई योजनाओं का नाम है स्वदेश दर्शन योजना और प्रसाद स्कीम। अब ये स्वदेश दर्शन योजना और प्रसाद स्कीम क्या है इसके बारे में हम डिटेल में बात करेंगे, लेकिन इनके थोड़े से पृष्ठभूमि को, इनके आधार को समझा जाए। प्रसाद जो है ये पहली योजना है। प्रसाद यानी तीर्थ यात्रा, कायाकल्प और आध्यात्मिक संवर्धन ड्राइव इसका नाम है। इसके फुल फॉर्म में अभी हम जाएंगे जब पर्टिकुलर इस योजना के बारे में बात करेंगे। इसका हिंदी में पूरा नाम क्या है तो याद रखिएगा, प्रसाद अर्थात तीर्थ यात्रा, कायाकल्प और आध्यात्मिक संवर्धन ड्राइव, जो कि सभी धर्मों के तीर्थ केंद्रों पर सुविधाओं और इंफ्रास्ट्रक्चर में सुधार करने के लिए है। तो अगर पूछ लिया जाए कि प्रसाद योजना किस लिए है तो ये सभी धर्मों के तीर्थ केंद्रों पर, विशेष धर्म के लिए नहीं है, ये सभी धर्मों के तीर्थ केंद्रों पर सुविधाओं और इंफ्रास्ट्रक्चर में सुधार के लिए है, सुविधाओं और इंफ्रास्ट्रक्चर के सुधार के लिए, ठीक है। चलिए इसके बाद दूसरी योजना जो है वो कौन सी है, स्वदेश दर्शन योजना। स्वदेश दर्शन योजना जो है ये स्पेसिफिक थीम पर आधारित है। इसके अंतर्गत पर्यटन सर्किट के इंटीग्रेटेड विकास का लक्ष्य रखा गया है। मतलब इसके आधार पर आप देख सकते हैं कि पर्यटन सर्किट का विकास करना है, ठीक है। तो दोनों योजनाओं का अपना अपना अलग-अलग टारगेट है। जहां प्रसाद योजना का टारगेट सुविधाओं और इंफ्रास्ट्रक्चर में सुधार करना है, तो वहीं स्वदेश दर्शन स्कीम का टारगेट है पर्यटन सर्किट का निर्माण करना। अब यहाँ पर पर्यटन सर्किट एक नया शब्द आया है, अभी मैं इसको डिस्क्राइब करता हूं कि पर्यटन सर्किट अर्थात क्या होता है, ठीक है।
लेकिन इन दोनों योजनाओं का अगर हम उद्देश्य की बात कर दें तो ये केंद्र सरकार की योजना है जो बेहतर तरीके से देश में हेरिटेज सिटीज को विकसित करने के लिए और ऐसा विकास करने के लिए जिससे कि ज्यादा से ज्यादा पर्यटक जो है वो आकर्षित हों, और अगर ज्यादा से ज्यादा पर्यटक आकर्षित होंगे तो हम कहीं ना कहीं बहुत बड़ी संख्या में पर्यटकों को हासिल कर पाएंगे। और यदि बड़े, बड़ी संख्या में आपके पास पर्यटक आते हैं तो निस्संदेह इससे हमारे आर्थिक व्यवस्था को बहुत ज्यादा सबलता प्राप्त होगी। क्लियर? तो आपका मुख्य उद्देश्य इनको लेने के पीछे क्या है कि विकास किया जाए ताकि ज्यादा से ज्यादा पर्यटक आकर्षित हो, आए, घूमे और उसके कारण हमारी अर्थव्यवस्था में एक महत्वपूर्ण योगदान जो है वो बढ़ सके। अब सबसे पहले बात कर लेते हैं पर्यटक सर्किट के बारे में कि पर्यटक सर्किट क्या होता है। दोस्तों पर्यटक सर्किट की अगर हम बात करें तो एक प्रकार से कनेक्टेड प्लेसेस का बंच है, एक समूह है जो एक दूसरे से जुड़ी हुई प्लेसेस हैं। कई सारे प्लेसेस को एक माध्यम से, एक परिवहन के माध्यम से, आवागमन के माध्यम, साधन के माध्यम से जोड़ दिया गया है और उस बंच को, उस समूह को ही हम पर्यटन सर्किट के नाम से जान सकते हैं। ये एक सिंगल टूर में विजिट किया जा सकता है, मतलब अगर आपने एक सिंगल टूर पैकेज ले लिया है तो आप एक बार में सभी इंपॉर्टेंट तीर्थ स्थलों को घूम के आ सकते हैं। क्लियर? यहाँ एक बात और ध्यान रखना है कि पर्यटन सर्किट को एक मार्ग के रूप में आप बता सकते हैं, इसको एक मार्ग के रूप में, एक रास्ते के तौर पर परिभाषित कर सकते हैं जो कम से कम, जो कम से कम तीन पर्यटन स्थलों में स्थित होता है। मतलब आप एक ऐसा वे बनाएंगे जिसमें कम से कम कितने, तीन पर्यटक स्थलों तक होगा और इसमें कोई भी पर्यटक, पर्यटक स्थल सेम टाउन का, गांव का या शहर का नहीं होगा। मतलब ये तीनों के तीनों कम से कम तीन शहरों को जोड़कर आप एक मार्ग बनाएंगे जिसको पर्यटन सर्किट कहेंगे। ये तीनों अलग-अलग गांव के होना चाहिए, अलग-अलग टाउन का होना चाहिए और अलग-अलग शहर का होना चाहिए, एक शहर में ये नहीं हो सकते। क्लियर हो गया? तो पर्यटक सर्किट जहां पर भी नाम आ जाता है तो आप उसको इस प्रकार से डिस्क्राइब कर सकते हैं। ये ठीक, आ, बोल सकते हैं कि गोल्डन ट्रायंगल की तरह ही है। गोल्डन ट्रायंगल का मतलब है कि तीन बड़े शहर, तीन बड़े शहरों के इसमें शामिल किया गया है और वे शहर हैं दिल्ली, आगरा और जयपुर। दिल्ली आगरा के, आ, जोड़कर एक तीन, आ, बोल सकते हैं कि ट्रायंगल जो होता है, त्रिकोण जो वो बनाया गया है, जो तीनों को इंटरकनेक्टेड कर दिया गया है। कोई भी अगर इसका टूर लेता है तो तीनों इंपॉर्टेंट प्लेसेस को आप घुमा सकते हैं। तो एक गोल्डन ट्रायंगल की तरह ही ये पर्यटन सर्किट की व्यवस्था बनाई गई है जिसमें सभी को आपस में जोड़ दिया जाएगा। अगर आप घूमना चाहते हैं एक सिंगल टूर में सभी इंपॉर्टेंट प्लेसेस को घूम सकते हैं। क्लियर? अच्छा, जब पर्यटन सर्किट की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर प्रवेश की, प्रवेश और निकासी के बिंदुओं को बहुत इंपॉर्टेंट तौर पर देखा जाता है कि आप कहां से शुरू करेंगे और कहाँ पर जाके आपकी यात्रा खत्म होगी और इस बीच में आपको कौन-कौन से इंपॉर्टेंट प्लेसेस घूमने को मिलेंगे। क्लियर है? अच्छा, एक पर्यटक इन स्थानों में जैसे प्रवेश करता है तो उसे सर्किट में पहचाने गई जगहों पर विजिट करने के लिए प्रेरित होना चाहिए। मतलब ये इस प्रकार से विकसित किए जाएँ कि ऐसा ना हो कि ये प्रवेश कर लिया है इसमें, अब यहाँ पर कुछ बोरिंग जगहें आ जाएँ और इसमें उनका इंटरेस्ट ना लगे, तो ऐसे में आपका आकर्षण नहीं होगा। तो आपको इस सर्किट में ऐसे सभी पर्यटन स्थलों को चुनना पड़ेगा कि हर एक व्यक्ति जो इसमें प्रवेश करे, घूमने के लिए जाएगा, उसको हर एक जगह आकर्षक लगे, वो अच्छे से इंटरेस्ट लेके उनको भ्रमण कर सके। क्लियर? अगर अच्छा इंटरेस्ट नहीं आएगा तो दूसरे लोगों तक जो माउथ पब्लिसिटी होगी वह सही नहीं होगी और पर्यटकों का आकर्षण नहीं हो पाएगा। क्लियर? अच्छा, यहाँ पर इस योजना के तहत 15 विषयगत सर्किटों की पहचान भी की गई। कौन है ना, 15 विषयगत सर्किटों की पहचान की गई, जिसमें बौद्ध सर्किट है, तटीय सर्किट है, डेजर्ट सर्किट है, इको सर्किट है, हेरिटेज सर्किट है, हिमालयन सर्किट है, कृष्णा सर्किट है, नॉर्थ ईस्ट सर्किट है, रामायण सर्किट है, ग्रामीण सर्किट है, आध्यात्मिक सर्किट हो, सूफी सर्किट हो, तीर्थ तीर्थकर सर्किट हो, जनजातीय सर्किट हो, वन्य सर्किट हो। ये अलग-अलग 15 सर्किट बना दिए गए विषय के आधार पर। अगर कोई वन्य क्षेत्र में घूमा घूमने चाहता है तो उसको वन्य सर्किट में पहुंचा दिया जाएगा। यदि कोई इस टूर में जाएगा तो उसको वन्य जीव संबंधी सभी इंपॉर्टेंट चीजों को घुमा दिया जाएगा। अगर कोई रामायण सर्किट को चुनता है तो रामायण से संबंधित सभी इंपॉर्टेंट जगहों पर घुमा दिया जाएगा। समझ गए किस प्रकार से सर्किटों की पहचान की गई है? तो पंद्रह इंपॉर्टेंट सर्किटों की पहचान इसके तहत की गई है। अब सबसे पहले चर्चा कर लेते हैं स्वदेश दर्शन योजना के बारे में कि योजना क्या है। दोस्तों, स्वदेश दर्शन योजना एक केंद्रीय योजना है, मतलब पूर्णतः केंद्र सरकार के द्वारा चलाई जा रही योजना है। इसका प्रारंभ 2014-15 के वित्तीय वर्ष में की गई थी और इसकी थीम जो है, इसकी इसका जो उद्देश्य है वो है देश में थीम आधारित पर्यटन सर्किट को विकास की विकसित किया जाए और एकीकृत विकसित किया जाए इसको। जैसे थीम का मतलब बोलिए, जैसे कि वन्य जीव, अब वन्य जीव सर्किट बना दिया तो इसकी थीम क्या हो गई, वन्य जीव, वन्य जीवों से संबंधित पूरे शहर क्षेत्रों को ये घुमाएगा एक बिल्कुल टूर पैकेज के अंतर्गत। क्लियर है? तो यहाँ पर पर्यटन सर्किट के एकीकृत विकास के लिए ये स्वदेश दर्शन योजना शुरू की गई है। इस योजना की परिकल्पना अन्य योजनाओं के साथ सामंजस्य स्थापित करने के लिए की गई, जैसे स्वच्छ भारत अभियान है, स्किल इंडिया है, मेक इन इंडिया है, इनके साथ कोऑर्डिनेशन स्थापित करने के लिए की गई है। इस योजना के तहत पर्यटन मंत्रालय जो है वो सर्किट के बुनियादी ढांचे के विकास के लिए राज्य सरकारों या केंद्र सरकारों के साथ, केंद्र शासित प्रदेशों की सरकारों के साथ, प्रशासन के साथ केंद्रीय वित्तीय सहायता प्रदान करेगा। मतलब वहाँ पर इस प्रकार के क्षेत्रों को विकास करने के लिए, वहाँ पर जो बेसिक इंफ्रा है उसको डेवलप करने के लिए कहीं ना कहीं वित्तीय सहायता केंद्र सरकार प्रदान करने वाली है। क्लियर? अच्छा, इस योजना के तहत कौन सी स्वदेश दर्शन योजना के तहत विकास के लिए थीम सर्किट के रूप में आध्यात्मिक सर्किट की पहचान की गई है। वे सर्किट इस प्रकार हैं जैसे कि उत्तर पूर्व सर्किट हो, बुद्ध सर्किट हो, हिमालय सर्किट हो, कोस्टल सर्किट हो, कृष्णा सर्किट हो। मैंने अलग अलग प्रकार के पंद्रह सर्किट की आपको पहचान करवा दी कि कौन कौन से शामिल होंगे। क्लियर है? ये सर्किट जो है वो प्रमुख और रेलेवेंट पर्यटक स्थलों एवं उनके आकर्षण को कवर करने के लिए बनाए गए हैं। ठीक, अच्छा, इसके उद्देश्य क्या है? स्वदेश दर्शन योजना के उद्देश्य को भी देख लेते हैं कि एक तो पर्यटन इंफ्रास्ट्रक्चर का विकास करना होगा, एकीकृत एकीकृत तरीके से उच्च पर्यटक मूल्य विकसित करना पड़ेंगे जो एक पर्यटकों को चाहिए होते हैं, प्रतिस्पर्धा को बढ़ाया जाएगा यहाँ पर, यहाँ पर स्थिरता लाने के सिद्धांत पर थीम आधारित सर्किट विकसित किए जाएंगे, बेहतर तरीके से देश में देश में बेहतर तरीके से हेरिटेज सिटीज को विकसित करने के लिए और इस प्रकार से विकसित किया जाए कि वहां पर पर्यटकों की संख्या बढ़ाई जा सके, अधिक से अधिक पर्यटक वहां पर आने लगे, इस आधार पर यह योजना शुरू की गई है। ठीक है, अच्छा, दूसरी योजना है दोस्तों प्रसाद योजना। अब ये प्रसाद योजना क्या है? प्रसाद योजना जो है वो है तीर्थ यात्रा कायाकल्प और आध्यात्मिक संवर्धन ड्राइव। प्रसाद अर्थात pilgrimage rejuvenation and spiritual augmentation drive. ठीक है, तो ये पूरी एक योजना का नाम है। एग्जाम में आपसे ये शॉर्ट फॉर्म दिया जा सकता है और पूछा जाएगा कि इसका पूरा नाम क्या है, तो आपको ये याद होना चाहिए। ये पूरा इसका नाम है और ये सभी धर्मों के तीर्थ केंद्रों को याद रखिएगा, सभी धर्मों के तीर्थ केंद्रों पर सुविधाओं और इंफ्रा में सुधार लाने के लिए लाई गई है। ये योजना भी भारत सरकार का पर्यटन मंत्रालय लेकर आया है और इसके तहत इसको 2014-15 में ही लॉन्च किया गया है। इस योजना के तहत शुरुआती तौर पर 12 शहरों की पहचान की गई थी। ये 12 शहर है जिसमें अमृतसर है, अजमेर है, द्वारका है, मथुरा है, वाराणसी है, गया है, पुरी है, है ना, अमरावती है, कांचीपुरम है, वेलांकन्नी है, केदारनाथ है और कामाख्या है। तो अलग-अलग देश के क्षेत्रों के अलग-अलग स्थानों को इसमें जोड़कर ये पूरी योजना डेवलप की गई है। अब यहाँ पर आप स्वदेश दर्शन योजना की बात करें या प्रसाद योजना की बात करें, दोनों ही योजनाएं देश में पर्यटन के विकास के लिए महत्वपूर्ण है और इसके तहत अभी तक जो जो कार्यक्रम किए गए हैं वो निसंदेह देश में पर्यटन को आकर्षित करने में सफल रहे हैं। देश में अगर हम कोरोना काल को छोड़ दें या कोरोना काल के इस दो साल के पीरियड को अगर हम हटा दें तो निसंदेह हमारे देश में पर्यटन जो है वो आकर्षित हुए हैं और पर्यटकों की संख्या, उनसे होने वाली इनकम में भी हमको वृद्धि देखने को मिल रही है। पर्यटन के विकास के लिए भारत सरकार ने कुछ अन्य पहलें भी की हैं दोस्तों। यदि हम अन्य पहलों की बात करें तो उसमें है प्रतिष्ठित पर्यटक स्थल बोध गया, अजंता, एलोरा में बुद्ध के स्थल जो है इनकी पहचान की गई है और इन्हें आइकॉनिक टूरिस्ट साइट भारत की सॉफ्ट पावर को बढ़ाने के उद्देश्य से इसको विकसित किया गया है। ठीक है, इसके अलावा बौद्ध कॉन्क्लेव का आयोजन किया जाता है। जितने भी भारत में बौद्ध से संबंधित जगहें हैं, दुनिया भर के प्रमुख बाजारों के रूप में बढ़ावा देने के उद्देश्य से हर वैकल्पिक वर्ग में इसको एक कॉन्क्लेव आयोजित किया जाता है यहाँ पर। देखो अपना देश पहल, जो हमारा पर्यटन मंत्रालय, इसने 2020 में इस पहल को शुरू किया था ताकि नागरिकों को देश के भीतर व्यापक रूप से यात्रा करने के लिए प्रोत्साहित किया जा सके। तो पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए वर्तमान भारत सरकार इतने सारी पहलें कर रही दोस्तों, और इसका परिणाम निश्चित तौर पर एक सकारात्मक होगा ताकि देश में पर्यटन बढ़ेगा, हमारे देश की संस्कृति और विचारधारा सभी का पूरे विश्व में प्रचार प्रसार होगा, साथ ही साथ हमारी आर्थिक विकास को भी इससे बढ़ावा मिलेगा और रोजगार में भी बढ़ावा मिलेगा। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आप स्वदेश दर्शन योजना और प्रसाद योजना को समझे होंगे। MPPSC हो, UPSC हो या कोई भी एक दिवसीय परीक्षा हो, उनमें यहाँ से डेफिनेटली आपको क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। क्वेश्चन मेंस में भी हो सकता है, क्वेश्चन प्री में भी हो सकता है, क्वेश्चन फैक्चुअल बेस भी हो सकता है। मैंने इसके सभी पहलुओं को आपके साथ डिस्कस कर लिया है। उम्मीद करता हूं कि आपको बेहतर तरीके से समझ में आया होगा। और दोस्तों इस वीडियो को देखने के बाद चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना मत भूलिएगा। मिलता हूं अगले लेक्चर में फिर एक टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।